सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं दोस्तों? मैं हूं Jas from Sam and Jas hair and makeup academy Mumbai. दोस्तों आज आप लोगों को एक और नया मेकओवर दिखाने वाला हूं। मेकओवर ऐसा जो मजा आ जाएगा आप लोगों को देख के। इतना इजी हेयर कट आप लोगों के लिए लेके आया हूं। सैलून में काम करने वाले हो, फ्रेशर भी हो ना, अगर आपने ये कट देख लिया फटाफट क्लाइंट के ऊपर कर सकते हो। बहुत ईजी है, बहुत कमाल का रिजल्ट है। इसको बोलते हैं Face Framing Hair Cut. आज आप लोगों के लिए लेके आया हूं एक और नया Face Framing Hair Cut, बहुत मजा आने वाला है। Face Framing Hair Cut जो आज हम लोगों ने किया है वो किया है 90 डिग्री, 90 डिग्री स्टेशनरी, स्टेशनरी 90 के ऊपर आज का हम लोगों ने नया हेयर कट किया है। देखिएगा, नोट्स बनाइएगा। अभी ना ऐसे बहुत सारे कट्स आने वाले हैं आप लोग के लिए, मजा आने वाला है सैलून के अंदर बहुत। इसको शेयर कर देना, बहुत मजा आने वाला है। कमेंट बॉक्स पे लिख के भेजना कि आप लोग को ये कट कैसा लगा। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए let's start with the hair cut.
चलिए आज एक और नया Face Framing Hair Cut, और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारी मॉडल के बाल, इनके जो हेयर हैं वो बहुत ही फाइन है और डेंसिटी की बात करो तो लो डेंसिटी के बाल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा हेयर कट। सबसे पहले आप लोग को पता है trolley setting is very important. आपके पास सब होना चाहिए, आपके पास कोम, सिजर्स, एवरीथिंग। और हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ, कभी भी आप लोग कोई भी सर्विस करते हो आपके सैलून में, आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप लोग पहले हेयर वॉश करोगे, which is very very important. First hair wash and then your service, okay. तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो सबसे पहले हम लोग कर रहे हैं यहाँ पे हेयर वॉश हमारे क्लाइंट का, and which is very very important part. चलिए आफ्टर द वॉश अभी हम लोग करेंगे sections, again very important. Face framing hair cut है आज हमारा, और सेक्शंस पहले के पहले ही बनाएंगे। आप लोग देखना बहुत ही इजी सेक्शंस हैं, बहुत बेसिक सेक्शंस हैं, बट आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा ये कट करने के बाद में। और मैं आप लोग को बता दूं कि ये हेयर कट आप किसी भी, अ, जैसे वेवी बाल हैं उस पर भी कर सकते हो, स्ट्रेट बाल हैं उस पर भी कर सकते हो, हाई डेंसिटी के बाल हैं उस पर भी कर सकते हो, लो डेंसिटी के बाल हैं इस पर भी कर सकते हो। सो ये कट बहुत ही कमाल का कट है और मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को ये ज़रूर आना चाहिए, क्योंकि आप लोगों को बहुत बेनिफिट्स होंगे। अ, आपके सैलून में इसका जो रिजल्ट आने वाला है वो बहुत अच्छा है। मैं दोबारा नाम ले रहा हूँ, Face Framing Hair Cut. तो ये Face Framing Hair Cut आप लोगों को सीखना बहुत ज़रूरी है, ईजी है। क्लाइंट्स आए आपके पास में, लॉन्ग बाल हों, ये शुरू करते हैं अभी हम लोग हमारा हेयर कट 90 डिग्री। तो इसको हम लोग 90 डिग्री पे काटने वाले हैं। सेक्शंस बहुत बड़े-बड़े नहीं लेने हैं आपको, तो इसमें भी हम लोग और उसको फाइन सेक्शन करेंगे और पतला करेंगे ताकि आपके कट के अंदर एक शार्पनेस आए। Sharpness is very very important. हाँ, ये जो वर्ड शार्पनेस है इसको समझो आप।
शार्पनेस मतलब आपके कट के अंदर जान डालने वाला, ये तभी मुमकिन है जब आप सेक्शंस के ऊपर काम करोगे। तो सेक्शंस आर वेरी इंपॉर्टेंट, समझ लो इसको। आप आप क्लाइंट का हेयर कट करते हो, जितने फाइन सेक्शंस पे काम करोगे उतना ही रिजल्ट आपका लॉन्ग लास्टिंग रहेगा और अच्छा रहेगा, क्लाइंट भी ज़्यादा खुश रहेगा। बहुत सारे लोगों के दिमाग में आता है कि इतने छोटे छोटे सेक्शंस क्यों करने हैं, बड़े बड़े सेक्शंस लो, काम करो, छुट्टी। लेकिन गाइज मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, फ्रेंड्स आप लोगों को बता रहा हूँ, जितने फाइन सेक्शन पे आप काम करोगे उतना ही काम आपका अच्छा होने वाला है। एंड I am sure आप इस कट को आज बहुत इंजॉय करने वाले हो। बहुत ही कमाल का हेयर कट है, इजी हेयर कट है। सबसे बड़ी बात, इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट, कोई भी कर सकता है इसको। और यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं, ये हमारा गाइडलाइन बन के तैयार हो गया है। स्टेशनरी 90 बोलेंगे इसको, stationary 90 degree hair cut. Okay, so अभी हम लोग करेंगे इसको दो पार्ट में divide. We are dividing into two parts. अभी राइट साइड का अलग है, लेफ्ट साइड का अलग है। तो अभी हम लोग करेंगे राइट साइड का। देखो इसमें एक चीज़ और नोटिस करो आप, जो सेक्शंस मैंने बनाए हैं उसमें भी हाफ कर रहा हूं इसको। क्यों हाफ कर रहा हूं? क्योंकि मेरा जो कट है वो और ज़्यादा बेहतर नजर आया। जैसे मैंने आपको बोला, जितना आप फाइन सेक्शंस करके काम करेंगे उतना अच्छा है। बहुत ज़्यादा सेक्शन क्लिप्स भी लगा दो ना क्लाइंट के हेयर पे तो they are not feeling comfortable. इसलिए हम लोगों ने दो सेक्शन का एक सेक्शन बनाया और हम लोग ने यहाँ पे इसी तरीके से हेयर कट किया। Okay, so fine fine sections, holding is easy और स्टेशनरी 90 है तो मैं साइड वाले बालों को, जो हमारे साइड का बाल है उसका मैं एंगल नहीं ले रहा, मतलब उसकी डिग्री नहीं बोल रहा, मैं सिर्फ स्टेशनरी 90 बोल रहा हूं जिस पे मैंने बाल काटा है। सेंटर प्रोफाइल पे सारे बालों को ओवर डायरेक्ट कर रहा हूं, ओवर डायरेक्ट फॉरवर्ड। ये सब टेक्निकल टर्म आप लोग को पता होने चाहिए। ओवर डायरेक्शन फॉरवर्ड पे कट हो रहा है, which is important. Again sections neat, comb from the roots, very important. देखो एक अच्छे हेयर कट के लिए मैं हमेशा बोलता हूँ, hair wash is important, sections are important, आपकी स्टैंडिंग पोजीशन इज इंपॉर्टेंट. आप देखो मैं क्लाइंट के अपोजिट साइड खड़े होकर बाल काट रहा हूँ बिकॉज मेरी जो गाइडलाइन है वो सेंटर पे है। ओके, मैं अभी राइट साइड का बाल काट रहा हूँ, right side of the client हमारे, लेकिन मैं जो स्टैंडिंग पोजीशन है मेरी वो लेफ्ट साइड पे है। मैं राइट साइड खड़े होके भी काट सकता हूं अगर मुझे गाइडलाइन प्रॉपर नजर आ रही है तो। ओके, और यहाँ पे आप होल्डिंग देखो, बिल्कुल मेरा स्कैल्प के अकॉर्डिंगली मेरे होल्डिंग है। फ्रंट जो स्कैल्प है वो थोड़ा डायगोनल होता है, तो यहाँ पे आप देखो मेरा जो होल्डिंग है वो भी थोड़ी डायगोनल है, हॉरिजॉन्टल नहीं है, डायगोनल है, क्योंकि I am following the head shape. Okay, और सारे बालों को जितने भी हैं हमारे साइड के बालों को I am taking over direct कर रहा हूं सेंटर पे, सो विच इज इंपॉर्टेंट. ये टर्म्स याद करो, ओवर डायरेक्शन, स्टेशनरी, ये आपके कट में बहुत काम आने वाले हैं। स्टेशनरी मतलब एक ही जगह पे आपने गाइडलाइन क्रिएट, अभी एक ही जगह पे आपने गाइडलाइन को क्रिएट किया और अभी क्या कर रहे हो आप, उसी को फॉलो कर रहे हो सब जगह पे। हाँ, उसी को ओवर, सारे बाल पीछे तक एक ही जगह पे आके कटने वाले हैं, एक ही गाइडलाइन के ऊपर बाल कटने वाले हैं। That is how. Okay, मैं जो यूज़ कर रहा हूँ सिजर्स आइकॉनिक की यूज़ कर रहा हूँ, सेवन इंचेस है और कोम जो है वो भी हमारी आ, सिल्वर कोम है, बहुत अच्छी कोम रहती है, स्ट्रॉन्ग है, तो इससे भी आपका अच्छा रिजल्ट आता है। तो ये भी मुझे हमारे एक स्टूडेंट ने गिफ्ट किया था, but I am liking it. Student नहीं, हमारे फैकल्टी ने गिफ्ट किया था, तो thanks to him. और यहाँ पे again combing from the roots, combing from the roots, comb proper करना है, गाइडलाइन नज़र आई and then you need to cut. Now I am cutting on the left side. अभी जितने भी लेफ्ट साइड के बाल हैं मैं उनको काटने वाला हूँ और इसको फॉलो करूँगा till the nape. Okay, this is how, मतलब पूरा full front to the back एक ही पोजीशन पे काटने वाला हूं, आगे से लेके पीछे तक, same way I am going to cut. और I am sure आप लोगों को बहुत इजी लग रहा होगा। Face Framing 90 डिग्री, हाँ, this is called face framing stationary 90, ये आपका कट का नाम है। सेक्शंस पहले के पहले ही बनाए हुए हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। सेक्शंस थोड़े बने बनाए हैं, उसी में से भी और हाफ कर रहा हूँ और उसके बाद ले रहा हूँ। जब तक मुझे मेरी गाइडलाइन विजिबल नहीं होती तब तक मैं बाल नहीं काटता हूँ। Okay, this is how we are doing it. Comb from the roots, from the roots, from the roots. देख रहे हो आप, रूट से ही कोम करना है, होल्डिंग प्रॉपर करनी है। इसमें आपको एक हैबिट जनरेट करनी है सारे बालों को एक साथ होल्ड करने के है। और मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को ये ज़रूर आना चाहिए क्योंकि आप लोगों को बहुत बेनिफिट्स होंगे। आपके सैलॉन में इसका जो रिजल्ट आने वाला है वो बहुत अच्छा है। मैं दोबारा नाम ले रहा हूँ, Face Framing Hair Cut. तो ये Face Framing Hair Cut आप लोगों को सीखना बहुत ज़रूरी है, ईजी है। क्लाइंट्स आए आपके पास में, लॉन्ग बाल हों, ये लेंथ के बाल हों, मतलब ये लेंथ से मेरा मतलब है कि this is our medium length, बहुत ज़्यादा लंबे नहीं है इनके बाल, लो डेंसिटी है। लेकिन ये लो डेंसिटी वाले बालों के लिए ये एक तरीके से ये एक आप कह सकते हो वरदान है। हाँ, क्यों वरदान है? क्योंकि बाल बहुत फ्लैट नज़र आते हैं, जैसे कि आपने देखा बिफोर में बहुत फ्लैट बाल थे। Proper comb and see this result, कितना अच्छा आ रहा है Face Framing. अभी हम लोग रेडियल के पीछे वाले बालों को भी इसी तरीके से ओवर डायरेक्ट करेंगे और ओवर डायरेक्ट करके we are going to cut. Okay, सारे बालों को। This is how, the same way, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, it's very easy. इसमें खाली आपको ध्यान रखना है सेक्शंस नीट होने चाहिए, स्टैंडिंग पोजीशन आपकी अपोजिट साइड होनी चाहिए, आपको गाइडलाइन प्रॉपर नज़र आनी चाहिए, सारे बालों को होल्ड करने की प्रैक्टिस आपको होनी चाहिए क्योंकि जितने ज़्यादा बाल होंगे आपकी प्रॉपर होल्ड आपको करना आना चाहिए। ओके, और जो कोम आप कर रहे हो वो आप कोशिश करो कि बार बार रूट्स के पास से करो, that is also very important. So आप देख सकते हो कनेक्टिंग बिल्कुल आगे से लेके पीछे तक कनेक्टिंग है। फाइन बालों के लिए बहुत अच्छा है। आपके पास अगर इस तरीके के बाल आते हैं जो लो डेंसिटी के बाल हैं, आपको बॉडी देनी है और साथ साथ क्लाइंट बोल रहा है कि भाई मेरे बाल छोटे मत करो आप, तो उसके लिए भी आपको हेल्प करेगा। ओके, सो हम लोग इसको बिल्कुल पीछे तक फॉलो कर रहे हैं, मतलब नेप एरिया तक फॉलो कर रहे हैं। बाल हमारे बिल्कुल क्लीन है and this is how we are going to do it properly. Okay dear, तो आई होप यहाँ तक आप लोगों को समझ में आया होगा। बिल्कुल इंप्लीमेंट कर सकते हो आप, एब्सोल्युटली। अभी मैं इसमें एक चीज़ और ऐड करूंगा। आजकल हमारी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं। मैं आप लोगों को ना ऑनलाइन क्लास के बारे में बता रहा हूँ। ऑनलाइन क्लास में ये जितने भी कट्स आप देख रहे हो, ये मैं प्रैक्टिस करवाता हूँ आप लोगों से, लाइव प्रैक्टिस कराता हूँ घर बैठे बैठे, किसी अकेडमी में जाने की ज़रूरत नहीं। मैं सच बता रहा हूँ आप लोगों को, घर बैठे बैठे आप लोगों को इतना सिखाने वाला हूँ। अगर आप लोगों को घर बैठे बैठे ये सब कट सीखने हैं तो double nine two zero five three seven three four three पे आप व्हाट्सअप करो। और सबसे बड़ी बात, आजकल मैं खुद आता हूँ, मेरी टीम के साथ आता हूँ और मैं आप लोगों को ट्रेनिंग देता हूँ पर्सनली, खुद आकर के। So which is very very important. Okay, so अगर आप लोगों को ये सब कट सीखने हैं, पूरा कोर्स करना है, ऑनलाइन करना है, आप घर से बाहर नहीं निकल सकते, जो भी आपके रीजंस हैं, किसी भी रीज़न से आपको फैमिली अलाउ नहीं कर रही है, आपके पास बर्डन बहुत है, आपके पास और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, ये कट्स आप लोगों को, और ऐसे बहुत सारे कट्स लॉन्गर टू शॉर्टर, सब आप लोगों को घर बैठे बैठे सिखाने वाला हूँ। अभी के अभी पता कर लेना अगर आप लोगों को प्रैक्टिकल करना है। बहुत सारे लोगों के दिमाग में आता है कि ऑनलाइन क्लास है, प्रैक्टिकल कैसे करेंगे। मैं आप लोगों से प्रैक्टिकल करवाने वाला हूं और ये मेरा वादा है, आप लोग बहुत कमाल का सीखने वाले हो विथ सर्टिफिकेट। ओके, और ये जो कोर्सेज हैं हमारे, ये एक दो दिन के नहीं है, पूरे एक साल के कोर्सेज हैं। तो आपको क्या करना है, अभी के अभी पता करना है, ऑफिस के नंबर पे कॉल करो, पता करो और ज्वाइन ज़रूर करो। बहुत सारे आपके सैलून ग्रोथ के बारे में क्वेश्चन आंसर्स लाइव, वो जूम पे होता है और वो मंडे से फ्राइडे होता है जूम पर। मंडे टू फ्राइडे मैं आता हूँ, आप लोगों से मिलता हूँ, जूम पे आप लोगों के क्वेश्चन के आंसर्स देता हूँ और प्रैक्टिकल करवाता हूँ आप लोगों से। बहुत मज़ा आ रहा है, फटाफट पता करो। बाकी आई होप आपको ये आज का हेयर कट बहुत अच्छा लगा होगा and this is the final look. और मुझे लगता है कि आप ये लुक ज़रूर आपके क्लाइंट्स को क्रिएट करेंगे। ये इस तरीके के जितने भी कट्स हैं उनको ज़रूर आप क्रिएट करोगे। और इसी होप के साथ जल्दी मिलेंगे एक और नए टॉपिक के साथ। हाँ, और आप लोग लिख के भेजिए आपको क्या-क्या करना है। So definitely we are going to meet you soon. Thank you so much for watching this. Love you all. Take care. Bye bye.
चढ़ा जो मुझ पे सुरूर है, असर तेरा ये जरूर है, तेरी नजर का कसूर है। अब पास आ तू क्यों दूर है, ये इश्क का जो फितूर है, नशे में दिल तेरे चूर है। अब तो होश ना खबर है, ये कैसा असर है, होश ना खबर।
दोस्तों जैसे आपने अभी ये हेयर कट देखा, ऐसे ही हेयर कट्स मैं आप लोगों से करवाने वाला हूँ लाइव ऑनलाइन क्लास में। अकेडमी आने की जरूरत नहीं है, सच बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, अकेडमी में नहीं भी ज्वाइन करोगे ना तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऑनलाइन में मैं आप लोगों को ऐसे कितने सारे कट्स हैं जो करवा रहा हूँ लाइव प्रैक्टिस के साथ। अगर आप लोगों को घर बैठे सीखना है ना, या ऑफिस का नंबर देखना है ना, इसी नंबर पे अभी के अभी व्हाट्सएप करना, वॉइस मैसेज भेजना, बोलना मुझे ये कोर्स करना है, कितने में? सिर्फ दो हज़ार रुपये में, टू थाउजेंड रुपीज़ में घर बैठे बैठे आप लोगों से इसी तरीके के कट्स करवाने वाला हूँ। गारंटी है मेरी, बहुत कमाल का मज़ा आने वाला है। ऑनलाइन क्लास लाइफ चेंज करने वाली है आप लोगों को, सैलून का काम बढ़ाने वाला है, लाइफ चेंज करने वाली है। और इसमें डेली मिलता हूँ मैं पाँच बजे से छः बजे तक। अगर आपको नहीं पता, डेली पाँच बजे से छः बजे तक जूम पे आता हूँ, मिलता हूँ। इसी नंबर से जूम आईडी ले लो, पता करो और क्लास ज्वाइन करना। Online class, life changing online class बोलूँगा मैं। चलिए इसके साथ लेता हूँ इजाज़त, मिलेंगे अगली वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। जब तक अपना ध्यान रखिएगा। Thank you so much for watching this. Love you all, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।